हाय एवरीवन, सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि नेक्स्ट वीक की जो एक्सपायरी होने वाली है, जो इस अप्रैल सीरीज की एक्सपायरी होने वाली है कि उसके बेसिस पर हम लोग क्या डिसीजंस ले सकते हैं एंड मार्केट हमें क्या लगता है कि यहाँ से और ज़्यादा डाउन साइड जा सकती है और या मार्केट यहाँ से रिकवर कर सकती है। ये सारी बातें करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। तो मैं निफ्टी, बैंक निफ्टी दोनों के बारे में बात करने वाला हूँ आप लोगों के सामने एंड हम लोग चेक करेंगे कि किस तरीके से मार्केट रिएक्ट कर सकती है। ओके, और निफ्टी जो अप्रैल की सीरीज है उसके आने से पहले, मतलब ट्यूसडे को अराउंड, क्योंकि थर्सडे को एक्सपायरी होती है तो ट्यूसडे के अराउंड मैं एक वीडियो और आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने वाला हूं, जिसमें मैं आप लोगों को एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी बताऊंगा या फिर वेडनेसडे को बताऊंगा एक दिन पहले एक्सपायरी से, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि एक्सपायरी पे आप लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं जो आप लोगों को और ज्यादा बेनिफिट प्रोवाइड करवा सकती है। सो I hope आप लोगों को वो चीज पसंद भी आएगी। एंड ये मैं पहले भी करने वाला था but due to not enough likes जो आप लोगों ने हमारे वीडियो में नहीं प्रोवाइड कराए थे, तो मैंने सोचा अभी थोड़ा सा डिले कर दिया जाता है। ओके, सो हम लोग स्टार्ट करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के एनालिसिस पे। और अगर अगर आप लोगों को हमारा चैनल पसंद आता है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, और वीडियो में कुछ भी इंटरेस्टिंग लगे तो पॉज करके जरूर लाइक बटन हिट करिएगा। सो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने निफ्टी का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है एंड यहाँ पर हम लोग अपनी एनालिसिस स्टार्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैंने डेली चार्ट ओपन करके रखा हुआ है एंड हम लोग डेली से टाइम शिफ्ट करते रहेंगे और देखेंगे किस तरीके से वर्क कर रहा है। ठीक है, सो सबसे पहले मैं वीकली चार्ट ओपन कर लेता हूं आप लोगों के लिए। एंड देखिए, सबसे पहले वीकली चार्ट जब मैंने ओपन करा तो आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं कि किस तरीके से हमें निफ्टी का चार्ट देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर टाइम इनडिसाइसिव कैंडल्स ही हम लोग फॉलो कर रहे हैं निफ्टी के अंदर ऑन अ वीकली बेसिस। आप देख सकते हैं पूरे वीक में हम लोगों ने इनडिसाइसिव कैंडल्स को ही स्टडी करा है एंड ये जो पूरी अपमूव आई थी इस वीक के अंदर, आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसका 61% रिट्रेसमेंट लेवल के नीचे भी जाके क्लोज कर रहा है। So I think it's a bad sign for us. And यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि मार्केट शायद थोड़ा सा टर्न अराउंड और डाउन साइड की तरफ कर सकती है। और अगर मैं बात करता हूँ वीक मंथली टाइम फ्रेम की, तो मंथली टाइम फ्रेम पे भी आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कि क्या हुआ है। आप देख सकते हैं एक स्लाइटली अपमूव आई है। इस लेवल से आप चेक करिएगा अप्रैल मई ट्वेंटी से, अप्रैल मई ट्वेंटी से हम लोगों ने सिंपल एक ग्रीन कैंडल्स का ही फॉलो अप देखा है। यस, बीच में दो रेड कैंडल्स भी बनी थी, बट ये था कि अगर एक रेड कैंडल बनती थी तो नेक्स्ट मंथ हम लोग दोबारा कंटिन्यूस रैली को देख लेते थे। अगले दिन भी एक नेक्स्ट कैंडल बनती थी रेड कैंडल, उसके बाद हम लोग दोबारा एक कंटिन्यूस रैली देख लेते थे नेक्स्ट मंथ पे। बट अगर हम लोग यहाँ पर फोकस करें तो आप देख सकते हैं कि एक इंडिसाइसिव कैंडल बनी है प्रीवियस मंथ एंड इस मंथ हम लोग एक सेल ऑफ देख रहे हैं और उसका कंटिन्यूस मूवमेंट हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
आप देख सकते हैं क्लियरली, देखिए सारी चीजें बैक टेस्टिंग के ऊपर डिपेंड करती है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को और बेसिस पे एक बार और बता देता हूँ। एंड यस, यहाँ देख सकते हैं एक शार्प अप मूव, उसके बाद एक मंथ का कंसोलिडेशन, उसके बाद एक शार्प अप मूव, उसके बाद एक मंथ का कंसोलिडेशन, एंड उसके बाद आप देख सकते हैं अगेन एक शार्प मूवमेंट, उसके बाद एक इंडिसाइसिव कैंडल जो फॉर्म हुई है, उसके बाद हम एक फॉलो अप देख रहे हैं ऑन द डाउन साइड। आप देख सकते हैं कि indecisive candle and it's continuously moving downwards from this particular April month. So अब हमें किस तरीके से ट्रेड करना है वहां पर मैं आप लोगों को बता देता हूं। मंथली चार्ट्स को तो देखकर हमें क्लियरली लग रहा है कि मार्केट यहां पर एक बियरिश जोन में है। अगर मैं वीकली चार्ट ओपन कर रहा हूं तो मार्केट में हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि एक इंडिसाइसिव मूवमेंट हमें फॉलो अप होते हुए देखने को मिल रही है। मतलब अभी भी एक परफेक्ट एंगल हम लोगों को प्रोवाइड नहीं हुआ है जिसके बेसिस पर हम लोग कह सके कि एक सेलिंग या बाइंग हम लोगों को देखने को मिल सकती है। सो, अब बात करते हैं डेली चार्ट्स पे एंड डेली चार्ट्स पे कुछ ट्रेंड लाइंस का यूज करते हैं एंड सारी चीजों के ऊपर देखते हैं, ठीक है। सो, यहाँ पर मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ फ्रॉम द सपोर्ट लेवल्स और ओके, सो यहाँ पर हम लोगों को क्लियरली एक चीज देखने को मिल रही है कि अभी तक स्टॉक नहीं करा गया। आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन पर्टिकुलरली है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद आप देख सकते हैं जो ये पर्टिकुलर रेजिस्टेंस था एग्जैक्ट इस रेजिस्टेंस तक आया, it gave a retest, retest देने के बाद इट अगेन फॉल, फॉल करने के बाद आप एक चीज देखिएगा, फॉल करने के बाद इसने अपने प्रीवियस लो को क्लोज नहीं करा। जो ये प्रीवियस लो है, इस पर्टिकुलर प्रीवियस लो को, सॉरी ये रहा प्रीवियस लो, इस प्रीवियस लो पे अभी तक हम लोगों को क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है। अब क्या करा स्टॉक ने, स्टॉक ने दोबारा एक बार ऊपर रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करने के बाद दोबारा नीचे आया, दोबारा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। यहां पर हम लोगों को एक चीज तो समझ में आ रही है कि सबसे पहली चीज एक राइजिंग चैनल का, एक राइजिंग जो ट्रेंड लाइन है उस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दे चुका है, ब्रेकडाउन देने के बाद वो कंटिन्यूसली उसी के नीचे ट्रेड कर रहा है। अब हमें करना क्या है, मैं आप लोगों को ना एक सिंपल चीज बताता हूँ, ठीक है। यहां पर मैं ये सारी चीजें रिमूव कर रहा हूं एंड आपको मैं एक जोन क्रिएट करके दे रहा हूं। उस जोन से अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट आता है we can go for a buy, अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन आता है we can go for a buy. इसमें मैं आपको आखिरी में भी बताऊंगा कि कौन सा ज्यादा परसेंटेज है कि कहां पर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो सकता है, या फिर मार्केट फॉल कर सकती है या मूव कर सकती है, वो हम आपको आखिरी में बताएंगे, तो स्टे ट्यून्ड। ओके, ये एक जोन में क्रिएट करके चल रहा हूं and okay, so this is the particular zone first and second is this. Okay, so ये पूरा का पूरा मैंने एक जोन क्रिएट करके रखा हुआ है एंड इस जोन के बेसिस पे एक सेकेंड, यस, इस जोन के अंदर अंदर आप लोगों को कोई भी ट्रेड सेटअप प्रोवाइड नहीं कराना। निफ्टी के अंदर अगर आप करना चाहो तो आप लोग intraday में मूवमेंट पे आप लोग कोई भी ऑप्शंस पे काम कर सकते हो, बट मैं सलाह दूंगा कि अगर आप लोग एक दिन से ज्यादा होल्ड करना चाह रहे हो कोई भी ऑप्शन को, इंक्लूडिंग इंडेक्स, इंडेक्स की मैं बात कर रहा हूं, तो वहां पर आप लोग कोई भी ट्रेड लेकर मत चलिएगा, ठीक है। Let's move to 15 minutes time frame और इस रेंज को और इजीली और अच्छे से ऑब्जर्व करके देखते हैं।
ठीक है। सो आई थिंक मैं इस रेंज को थोड़ा अपसाइड की तरफ लेकर जाऊंगा। अब आप यहां पर ध्यान से समझिएगा कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं। ओके, सबसे पहले जो पर्टिकुलर स्टॉक या इंडेक्स की मैं बात करूं, ये काम कर रहा है on a down side and continuously making its lower low and lower high. आप देख सकते हैं नीचे आया, उसके बाद हम लोगों ने एक कंटिन्यूस रैली दोबारा अपसाइड की तरफ देखने को मिली, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करा, अगेन इट वेंट डाउन, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करा, अगेन इट मूव्ड अप, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करा और दोबारा नीचे आ रहा है। Continuously it's making lower lows and lower highs. First चीज इससे हमें जो पता चल रही है दैट इज कि स्टॉक या इंडेक्स जो भी जिसकी भी हम लोग बात कर रहे हैं निफ्टी की, वो बियरिश है। क्या है? बियरिश है। मंथली चार्ट्स कह रहा है कि बियरिश है, वीकली चार्ट्स कह रहा है इनडिसाइसिव है, मतलब रेंज के अंदर है, ठीक है। डेली चार्ट्स कह रहा है कि ब्रेकडाउन आ चुका है। अगर हम और लोअर टाइम फ्रेम, ये 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम है, continuously making lower lows and lower highs, so ये सारे डिसीजन मेकिंग, ये सारे पॉइंट ऑफ व्यू से हमें एक चीज पता चल रहा है, market is going to be in on a sideways और ऑन अ डाउन ट्रेंड। आप बात समझ रहे हैं, साइडवेज और डाउन ट्रेंड। सो साइडवेज पे अगर हम लोग बात करें तो अभी एग्जैक्ट अपने लोअर लेवल्स पे, तो साइडवेज पे थोड़ा ऊपर जा सकता है, बट उसे हम लोग ट्रेंड चेंज बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। क्या नहीं कहेंगे? ट्रेंड चेंज बिल्कुल भी नहीं कहेंगे, बिकॉज अभी भी मार्केट हमें हायर लेवल्स पे सेल करने में बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। Hope you are understanding my point. हम लोग सेल ऑन राइस कर सकते हैं, not on buying on bottom. अब बात समझ रहे हैं, हमें बॉटम पे बाय करने की अभी नीड नहीं है, हमें सेल हाई पे सेल करने की ज्यादातर नीड है। क्यों? क्योंकि जब मैंने आप लोगों को मंथली टाइम फ्रेम दिखाया तो वहां पर आप लोगों को पता चला कि एक अप, एक ह्यूज रैली के बाद एक indecisive candle and follow up on a down side एक कैंडल बन रही है। अगर मंथली में, अगर इस अप्रैल की सीरीज की क्लोजिंग हम लोगों को इन्हीं लेवल्स पे आसपास देखने को मिलती है तो वहां पर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो नेक्स्ट मंथ होगा वो एक ज्यादा हेवी सेलिंग वाला मंथ हो सकता है, या फिर उसका नेक्स्ट मंथ ज्यादा हेवी सेलिंग वाला हो सकता है। तो दैट मींस कि अभी एक बॉटम आउट नहीं हुआ है। हम लोगों को क्या करना है, we have to play safe and we have to play not on a regular basis. हमें मार्केट के अंदर रेगुलर बेसिस पे ट्रेड नहीं करना, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिले तो ही ट्रेड करना। Let's move to Bank Nifty and Bank Nifty को एक बार चेक करते हैं कि किस तरीके से परफॉर्मेंस दी है। Let's open monthly time frame. जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि मैंने बैंक निफ्टी का मंथली चार्ट ओपन कर लिया है एंड यहां पर हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। यहां पर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। पहला फैक्ट आप लोगों को ऑलरेडी यहां पर विजिबल होगा, क्यों? क्योंकि निफ्टी पे जो एग्जैक्ट सेम चीज थी वो यहां पर बैंक निफ्टी पे है। आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली यहां पर भी अप्रैल 20 से यहां पर एक रैली आना स्टार्ट हुई थी एंड इन बिटवीन सिर्फ एक मंथली रेड कैंडल हम लोग देखते थे। नेक्स्ट फॉलो अप कैंडल जो होती थी वो बुलिश कैंडल होती थी और एक अप ट्रेंड ही कंटिन्यू कर रहा था। फर्स्ट टाइम यहां पर up trend continue, second time यहां पर एक रेड कैंडल बनी थी, continue up trend, and third time यहां पे।
अब आप देख सकते हैं कंटिन्यूअस दो रेड कैंडल फॉलो अप के थ्रू आप लोगों को डाउन साइड पे देखने को मिल रही है, which is not a very good sign on और a bullish sign, it's basically a weak sign. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अगर मैं आरएसआई को थोड़ा देखता हूं तो यहां पर आप क्लियरली बेसिस पे एक चीज देख सकते हैं कि आप लोगों को एक डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा होगा। आरएसआई एक डाउन ट्रेंड में है एंड अगर आप देखेंगे एग्जैक्ट इस लेवल से तो जो प्राइस था वो अप ट्रेंड में था, यानी कि एक बियरिश डाइवर्जेंस हमें देखने को मिल रहा है। तो यानी अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो यहां पे आप कोई कह सकते हो कि बैंक निफ्टी भी अभी वीक काम करके चल रही है। क्या करके चल रही है? वीक काम करके चल रही है अभी भी बैंक निफ्टी। बात करते हैं on a weekly time frame, तो वीकली टाइम फ्रेम पे बैंक निफ्टी क्या काम कर रही है उसको भी चेक कर लेते हैं। ओके, सो यहां पर आप लोग क्लियरली बेसिस पे एक चीज और ऑब्जर्व करके चलिएगा, यहां पर भी निफ्ट आरएसआई का यूज हुआ है, आप ये चीज चेक करिएगा, ये प्राइस ऊपर है, प्राइस प्रीवियस अपने स्विंग लो से एग्जैक्टली ऊपर है। अब आरएसआई को चेक करते हैं, क्या आरएसआई अपने प्रीवियस से है? आप देख सकते हैं क्लियरली हमें यहां पर आरएसआई नीचे डाउन ट्रेंड की तरफ दिख रहा है, प्राइस हमें अप ट्रेंड की तरफ चल रहा है। अगर आरएसआई नीचे होता है प्राइस ऊपर हो रहा है तो, तो प्राइस एक्चुअली आरएसआई को फॉलो करता है। तो यानी कि अगर आरएसआई डाउन ट्रेंड में तो इवेंचुअली प्राइस भी नीचे आने की कोशिश जरूर करेगा। Hope you are understanding my point. अभी एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों के साथ और शेयर करना चाहूंगा। अगर मैं इस ट्रेंड लाइन को एक्सटेंड करता हूं तो आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं कि स्टॉक ने करा क्या, एग्जैक्ट यहां से इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करा, नीचे गया, क्लोजिंग वीकली क्लोजिंग देखने को नहीं मिली और उसके ऊपर हमें क्लोजिंग देखने को मिल गई। सो हम लोग एक चीज तो डेफिनेटली एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि ये इसका प्रीवियस स्विंग लो है ऑन अ वीकली बेसिस, तो शायद एक छोटी सी अप मूव हमें देखने को मिल जाए, एक छोटा सा स्पाइक हमें देखने को मिल जाए, उसके बाद एक सेलिंग प्रेशर आए। आप पॉइंट समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि कंटिन्यूअस आप देख सकते हैं कि higher highs and higher lows form करा है, तो आप अगर लो को ब्रेक करना भी चाहता है तो थोड़ा पेशेंसली ब्रेक करेगा। अगर मैं आप लोगों को डेली चार्ट पे दिखाऊं इस पे, ओके, सो आप यहां देख सकते हैं कि इस पे भी एक रेंज बनी हुई है। आप यहां क्लियरली देख सकते हैं एक रेंज इसकी बनी हुई है कि जब भी इसने इसको ब्रेकडाउन दिया, ऊपर गया, दोबारा नीचे आया, दोबारा ऊपर चला गया। सो इस रेंज के अंदर अंदर अभी भी ये पर्टिकुलर इंडेक्स ट्रेड कर रहा है। जब तक इस रेंज का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को नहीं मिलता, हम लोग इस पे अभी ट्रेड सेटअप नहीं करेंगे। बाय चांस अगर इस रेंज के बिटवीन रहा near to expiry, near to April expiry, तो हम लोग या कुछ ऑप्शन ऐसे फाइंड करने की कोशिश करेंगे। अगर इस रेंज के अंदर क्लोजिंग देते हैं तो हमें ज्यादा बेनिफिट हो सकता है। सो ठीक है, सो यहां पर आप लोगों को मैं ट्यूसडे या वेडनेसडे को एक ऐसी वीडियो लेकर आने वाला हूं जिसपे ऑप्शंस के थ्रू मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप लोग नेक्स्ट डे ट्रेड करके चल सकते हो टिल दी ऑप्शंस, ठीक है, till the expiry. So I hope आप लोगों को इस वीडियो में कुछ समझ में आया होगा। अगर आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करना जरूर भूलिएगा और मत भूलिएगा। एंड यहाँ पर मैं एक और वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें मैं पांच स्टॉक्स डेली बताता हूँ, सो वो वीडियो भी देखने के लिए मत भूलिएगा। सो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे, तब तक के लिए मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।